असीम मुनीर से पूछना चाहता हूँ, आतंकवादियों को जन्म किसने दिया?
आर्मी चीफ अगर आपके साथ डिबेट पे आ जाए, आसिम मुनीर आ जाए और वो कहें कि अरे चुप रहो तुम लोग, तुम लोग क्या मुझसे बात करोगे, हमारी तो सेना अभी इतनी है, हम झेल लेंगे जो हमारे देश में।
धज्जी उड़ा दूँगा, असीम मुनीर की धज्जी उड़ा दूँगा। हिम्मत है तो मेरे से वार्तालाप कर ले, साथ कर ले, डिस्कशन कर ले, फैक्ट्स एंड फिगर से कॉर्नर करूँगा। मेरे मेरे प्रश्नों का जवाब नहीं होगा उसके पास। सैंतालीस साल तुमने आर्मी ने किया क्या, Pakistan को दिया क्या? टीटीपी तुम्हारा ये जो आतंकी संगठन है, तुम्हारे आर्मी पब्लिक स्कूल में जाके, आर्मी स्कूल में जाके कितने बच्चों को मार दिया, क्या तूने कर लिया? इसीलिए इतिहास कहता है कि Pakistan पे भरोसा करना आत्मघातक होगा। मैं सांप पे विश्वास कर लूँगा, Pakistan पे नहीं करूँगा कभी। वो अल्लाह के कसम ले, मैं मानता ही नहीं।
क्या लगता है इतना सब कुछ हो रहा है Pakistan में, महँगाई बिल्कुल आसमान छू रही है वहाँ पे, पेट्रोल का दाम इतना है, दूध का दाम इतना है, तो क्या लगता है पाकिस्तानी युवाओं के अभी भी दिमाग खुलेगा कि अभी भी उनको जन्नत में हूरों के इंतजार मतलब रहेगा? नमस्कार, मैं Archana Tiwari आप सभी का स्वागत करती हूँ The Rajdharma पर। माफ कीजिएगा, कल की वीडियो में मैंने तीन हजार रुपये किलो आटा का भाव बता दिया था Pakistan में, मेरे से गलती हो गई थी, स्लिप ऑफ टंग जिसको कहते हैं वो हो गया था और काफ़ी लोगों ने उस पर ध्यान भी दिया। मुझे बहुत अच्छा लगा कि मेरे वीडियो में लोग देखते हैं, लोग ध्यान देते हैं और लोगों ने टोका। तो मैं ये बताना चाहती हूँ, Pakistan में आटा डेढ़ सौ से दो सौ रुपये हाईएस्ट केजी जो है वो भी, लेकिन अपने आप में बहुत ज़्यादा है। और तीन हज़ार जो है वो दस किलो का दाम जो है मैंने वो बोलना चाहती थी मैं, लेकिन मैं एक किलो मैंने बोला था। बहरहाल आज के वीडियो पे मैं बात करती हूँ। आज फिर से मैंने अपने साथ एसपी सिन्हा सर को जोड़ा है। आज इनसे थोड़ा डिफेंस वाला एंगल समझने की कोशिश करेंगे। ये जो Pakistan की जो ये हालात है कि अपने आप को कहता था नफरत के बुनियाद पे बटा Pakistan, नफरत के बुनियाद पे बटा एक देश, आज उसके खुद के देश में वो आप ये देखिए कि बम फट रहे हैं, अब Masjid के अंदर बम फट जा रहा है, वहाँ के लोगों की सुख शांति पूरी तरह से ख़त्म हो चुकी है। मैंने Social Media पे एक महिला का वीडियो देखा, वो महिला रोती बिलखती हुई ये कह रही थी, क्या मैं अपने बच्चे को दूध देना बंद कर दूं, क्या मैं अपने बच्चे को एक रोटी देना बंद कर दूं, क्योंकि यहाँ पे आम जनजीवन इतना मुश्किल हो चुका है। आज एसपी सिन्हा सर के पास आने का मेरा सिर्फ मात्र एक उद्देश्य है कि मैं डिफेंस के तौर तरीके थोड़ा सा समझूं और मैं ये भी समझूं कि क्या जो तहरीक तालिबान Pakistan टीटीपी का क्या रोल जो है वो Pakistan में हो रहा है।
टीटीपी
जिस तरीके से कहा जा रहा है कि Pakistan की आधा से ज़्यादा जो आर्मी है वो टीटीपी पे उलझी हुई है, मतलब लड़ाई झगड़ा करने में जो है उनके साथ जो है पूरी तरीके से फंसी हुई है, तो उसका क्या कुछ जो है उस पर इफेक्ट होने जा रहा है और तालिबान का क्या कुछ इफेक्ट होने जा रहा है Pakistan के ऊपर। अगर Pakistan के ऊपर तालिबान ने कब्जा किया तो उसका भारत के ऊपर क्या असर होने वाला है, ये सारी बातें आज हम लोग समझने का इस वीडियो के माध्यम से प्रयास करेंगे। और एसपी सिन्हा सर को मैंने जोड़ा है और ये पूरी तरीके से हमें समझा देंगे कि क्या-क्या पॉइंट्स जो हैं वो हम लोग उठा सकते हैं और क्या-क्या पॉइंट्स हमें देख के समझना चाहिए। सर आपका बहुत बहुत स्वागत है। पिछले वाला वीडियो भी आपका धमाल मचाया था सर यूट्यूब पे।
पहला क्वेश्चन मैं यहीं से पूछती हूँ, सबसे पहले Pakistan की हालत पे जो मस्जिद में बम फूट जा रहा है सर, क्या कहिएगा इस
एक गाना है, ए मोहब्बत तेरी अंजाम पे रोना आया।
अच्छा।
तो हम तो रोएँगे तो नहीं, हम तो खुश हैं कि जो Pakistan उन्नीस से हमको परेशान कोशिश कर कर रहा, करने की कोशिश कर रहा था।
हाँ हाँ।
देखिए, हिंदू फिलॉसफी में है लॉ ऑफ कर्मा, जैसा करोगे तो ऐसा भरोगे।
जी। जी।
एक और है दोहा, जस करनी तस भोगन दाता, नरक जात तब क्यों पछताता।
जी।
फिर एक और बिंदु है कि जब आप बबूल का बोया पेल बबूल का तो आम कहाँ से है।
हम्म।
ये सब दो जो ये है ना दोहा वगैरह, ये Pakistan पे फिट होता है, पहली बात।
जी।
दूसरी बात मैं कहना चाहता हूँ कि Pakistan के मुसलमान कहते हैं कि दो शब्द है, दारुल इस्लाम और दारुल हरब।
जी।
वो कहते हैं कि जहाँ मुसलमान रहते हैं, वो Pakistan के मुसलमान कहते हैं, जहाँ मुसलमान रहते हैं वो है शांति का क्षेत्र, टेरिटरी ऑफ पीस।
जी।
और जहाँ काफिर रहते हैं, हिंदू रहते हैं, नॉन मुस्लिम रहते हैं, वो है दारुल हरब, मतलब territory of war, territory of chaos, अशांति की की धरती। तो भैया देख लो ना Pakistan तुम्हारा क्या हाल हो रहा है, अशांति कहाँ है, शांति कहाँ है, देख लो।
हम्म। हम्म।
हिंदुस्तान में तो खूब शांति है, खूब लोग जलेबी खा रहे हैं, लिट्टी खा रहे हैं, अपना मिठाई खा रहे हैं, तुम अपना हालत देख लो।
खूब शांति है जी।
तो ये जो अभी Peshawar में हुआ, मतलब इतनी बुरी व्यवस्था है, सिस्टम फेलियर है, गवर्नेंस फेलियर है।
जी।
कैसे कि एक सुसाइड बॉम्बर Peshawar के, मतलब वो मॉस्क के इर्द गिर्द पुलिस हेडक्वार्टर्स है और पूरा फोर्टिफाइड है, कैंटोनमेंट है, वहाँ एक सुसाइड बॉम्बर घुस जाता है और मस्जिद में घुस जाता है और फ्रंट रो में बैठता है।
हम्म। अच्छा।
वो फ्रंट रो रिजर्व करते हैं मौलवीज जो वफादार होते हैं उनके लिए, तो उस रो में ये बैठता है। और ये सुसाइड बॉम्बर था, अपने शरीर के चारों तरफ उसने बॉम्ब स्ट्रैप कर रखा था, उसको एक्टिवेट किया, पूरा मस्जिद उड़ा और इकसठ लोग मारे गए और 160 से ज़्यादा घायल हुए हैं। अब सवाल पैदा होता है कि सुरक्षा क्या है Pakistan का?
जी।
जो जो पुलिस का काम है आम आवाम को सुरक्षित रखना, उसके बगल में, उसके क्षेत्र में जो मस्जिद है वहाँ ये सब हुआ है। पहला प्रश्न। दूसरा कि ये जो बॉम्बर था, सुसाइड बॉम्बर, ये कैंटोनमेंट में घुसा कैसे?
घुसा कैसे, बिल्कुल सही बात।
तीसरा कि कैंटोनमेंट में जगह जगह चेक पोस्ट होता है। आप दिल्ली कैंटोनमेंट में जाओ, यदि मैं भी जाता हूँ तो बोलता है, मैं कहता हूँ जनरल सिन्हा, तो बोलता है सर आइडेंटिटी कार्ड चेक करिए, बुरा नहीं माने तो नहीं नहीं बुरा नहीं मानो, ये मेरा I card, Ram Ram साहब। तो कैसे एक बंदा बिना रोक टोक के कैंटोनमेंट में घुस जाता है, मस्जिद में घुस जाता है, फ्रंट रो में बैठ जाता है? मतलब इसका मतलब है टोटल पुलिस पुलिस एकदम बकवास ऑर्गेनाइजेशन है। Pakistan की सेना बकवास, Pakistan की पुलिस बकवास, Pakistan का पॉलिटिकल सिस्टम बकवास, तो देश चलेगा क्या? वो तो नतीजा देख रहे हैं।
नतीजा देख रहे हैं। सर, आपने अभी सेना पे सवाल उठाया, बोला कि Pakistan की जो सेना है वो बिल्कुल बर्बाद है, लेकिन मैंने उनका एक बयान पढ़ा, जो वहाँ के जनरल हैं, चीफ जनरल हैं, आर्मी चीफ जनरल हैं, मैंने उनका बयान पढ़ा, असीम मुनीर, उनका कहना है कि हमें उन सब एंटी टेरर ऑपरेशंस पे फोकस करना है जो हमारे देश में हो रहा है, और हमें एंटी टेरर ऑपरेशन चलाना है, हमें आतंकवाद को पूरी तरीके से अपने देश के अंदर ख़त्म करना है। ये सारी हिदायत उन्होंने अपने जनरल्स को दे दी है, Pakistan के जनरल्स को।
पहली बात तो मैं जनरल असीम मुनीर से पूछना चाहता हूँ, आतंकवादियों को जन्म किसने दिया? जियाउल हक ने क्या कहा था कि हमको हिंदुस्तान से लड़ने की जरूरत नहीं है, हम आतंकियों के माध्यम से we will bleed India by thousand cuts, Ziaul Haq ने कहा था। मुशर्रफ ने भी यही बात कही थी। मुशर्रफ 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 ने हाफिज सईद को नेशनल हीरो बताया था। मुजफ्फराबाद कोटली में Pakistan आर्मी आतंकवादियों को चार कैप्सूल, चार फेजेस में ट्रेनिंग देती है। Phase one, phase two, phase three, phase four. Phase phase one है जनरल ओरिएंटेशन, उसका भी डिटेल टॉक है, कभी बाद में बात करेंगे। उसके बाद हाफिज सईद को स्पेशल ट्रेन देती है Pakistan की आर्मी रैली करने के लिए। और अब जब सांप तुमने पाला, सांप को जन्म दिया, वो सांप तुम्हें डस रहा है, तो वो अब बोल रहे हो तुम कि सांप के प्रति के खिलाफ प्रतिक्रिया करो, सांप को मारो, एकदम युद्ध के स्तर पे लड़ो। अरे तुमको लड़ने की क्षमता है जनरल असीम मुनीर? तुम लड़ नहीं सकते। टीटीपी से लड़ लिया, एक आतंकवा आतंक आतंकवादी संगठन को Pakistan की आर्मी नहीं हरा पा रही है, और समझौता किया तुमने, ट्रूस, और जिस ट्रूस को यूनिलैटरली खुद बे खुद टीटीपी ने कहा हम नहीं मानते, तुम कहो नहीं नहीं हम शांति चाहते हैं, टीटीपी बोलता हम शांति चाहते ही नहीं है, हम सीज फायर चाहते ही नहीं है, और अटैक किया। फिर ये कहा जा रहा है कि 150 से ज़्यादा अटैक हुआ है टीटीपी के द्वारा Pakistan पे, और खैबर पख्तूनख्वा में वहाँ पे जितने आर्मी के पोस्ट हैं उसको टीटीपी ने कैप्चर कर लिया।
सर मैंने ये भी सुना कि वहाँ पे पैरेलल गवर्नमेंट चला रहा है टीटीपी, अफगान मतलब तालिबान।
एकदम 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 गिलगिट बल्टिस्तान और पख्तूनख्वा की तो हालत एकदम बुरी है। धीरे धीरे क्षेत्र पे क्षेत्र क्षेत्र पे क्षेत्र टीटीपी लेता जा रहा है। और ये पाकिस्तान आर्मी कह रही है कि हम आतंकवाद आतंकवाद के खिलाफ लड़ेंगे। तुम लड़ नहीं सकते।
तो फिर ये दोगलापन क्यों?
ये नॉन प्रोफेशनल आर्मी है और ये सिर्फ सिर्फ खाली ढोल बजाती है, ज़मीन पे इसका कोई असर नहीं है। और ये नॉन प्रोफेशनल आर्मी कुछ कर नहीं सकती है। क्यों? ये आर्मी ऐशो अयास में बिलीव करती है, भ्रष्टाचार में बिलीव करती है, इसको काम कुछ नहीं आता है, सोल्जरिंग नहीं आती है, टफ लाइफ लीड नहीं कर सकते। ये डीएचए डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी के तहत ये ज़मीन सस्ते दाम पे लेते हैं और उसको बेचते हैं और पैसा कमाते हैं। एक मेजर को भी पावर है कि जहाँ ज़मीन चाहे ले सकता है। और हिंदुस्तान में हमारे सी डी एस साहब जनरल रावत साहब जो रिटायर किए तो नोएडा में थ्री बी एच के उनका फ्लैट है, थ्री रूम फ्लैट, कोठी नहीं फ्लैट। ये है डिफरेंस। और जनरल बाजवा बारह बिलियन लेके डॉलर लेके चले गए।
यही फर्क है सर हिंदुस्तान और Pakistan.
जब लेफ्टिनेंट जनरल थे तो आईटीआर में लिखते हैं नो टैक्स लाइबिलिटी, मतलब क्या कि इतना मेरे पास पैसा नहीं है कि मैं टैक्स भरूं, मेरे पास है ही नहीं कुछ पैसा, तनख्वाह आती हो तो वो तो नहीं टैक्स दे सकता। और जब आर्मी चीफ बना तो बल्ले बल्ले बारिश हुई, बारह बिलियन डॉलर। जितने Pakistan के जनरल्स हैं उनका लंदन में फ्लैट मिलेगा, अमेरिका में उसके बच्चे पढ़ेंगे, अमेरिका में उसको फ्लैट मिलेगा, वहाँ वो अयाशी करेगा। तो ये जो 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 आतंकवादियों को भेजता है कसाबन कंपनी को, तो जनरल अपने बेटे को नहीं क्यों नहीं भेजता, ताकि उसको पता है इंडियन आर्मी वेट कर रही है।
लेकिन सर क्या लगता है इतना सब कुछ हो रहा है Pakistan में, महंगाई बिल्कुल आसमान छू रही है वहाँ पे, पेट्रोल का दाम इतना है, दूध का दाम इतना है, मतलब खाने पीने का दाम इतना, मतलब चीज़ों के ऊपर दाम इतना ज़्यादा बढ़ रहा है, तो क्या लगता है पाकिस्तानी युवाओं के अभी भी दिमाग खुलेगा कि अभी भी उनको जन्नत में हूरों के इंतज़ार मतलब रहेगा?
इनको दो मतलब दो तीन इतना चीज इतना बुरी तरह से ब्रेन वॉश कर दिया है गया है। मान लो एक बाल्टी में पानी है और उसमें मैं एडिशनल पानी डालना चाहूँ, जाएगा क्या?
जी। नहीं, छलक के बाहर आ जाएगा सर।
चल के बाहर आ जाएगा। वही है Pakistan के नौजवानों की मानसिक स्थिति। उनको बताया गया है कश्मीर लेना है, कश्मीर लेना है, कश्मीर लेना है। उनको बोलना है ये काफिर तुम्हें मार देंगे, हिंदुस्तान हमको ख़त्म कर देगा, इसलिए सेना को सपोर्ट करो। विश्वास करते हैं हाँ सेना को सपोर्ट करो। से, सेना अपना आर्मी चीफ अपना भ्रष्टाचार को बचाने के लिए, अपनी दादागिरी को छुपाने के लिए ये ये राग अलापते हैं। और उन्नीस सौ सैंतालीस से खेल चल रहा है, तो वहाँ की आवाम भटक जाती है। अब आवाम इतनी बेवकूफ़ है कि आवाम को पूछना चाहिए कि भाई मेरे, तुम मुझे ये बताओ कि जनरल बाजवा बिलियन डॉलर कहाँ से लाया, आर्मी जनरल्स कैसे अमीर होते जाते हैं, हम गरीब कैसे होते जाते हैं, इसका जवाब दो। कोई सवाल? सिंपल। श्रीलंका में जो हालत हुई कि प्रेसिडेंट के घर में घुस के सब कुछ उठा लिया। प्राइम मिनिस्टर के घर में, मंत्रियों के घर में, कुछ मंत्रियों को ठोका, प्रेसिडेंट भाग गया, चार्टर में अपना पैसा वैसा डाला, भाग गया विदेश।
जी।
तो सवाल यह है कि क्या ऐसा नहीं हो सकता Pakistan में? तो इसलिए नहीं हो सकता है कि ये चूरन बेचते रहे हैं, चूरन, कि हिंदुस्तान के खिलाफ करोगे और वहाँ मरोगे तो बहत्तर हूर वेट कर रही है। अरे पता नहीं मुझे बहत्तर हूर का कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया कि बहत्तर हूर खाली इनके लिए क्यों वेट करती है, बाकी लोग के लिए क्यों नहीं वेट करती? एंड वाई सेवेंटी टू, इकहत्तर क्यों नहीं, उनहत्तर क्यों नहीं, ये मुझे समझ में नहीं आया। मतलब खाली फेक चूरन बेचते रहते हैं और वहाँ के नौजवानों को भड़काते रहते हैं। और एक चीज़ मैं इनकी जो इनकी जो हालत है ना, ये पूरी इनकी प्राथमिकता गलत है, सोच गलत है, सोच में कीड़ा है। और प्राथमिकता क्या है? प्राथमिकता ये नहीं है कि इंडस्ट्री बैठाओ, बिजनेस बढ़ाओ, इकोनॉमी का विकास करो, इंजीनियर बनाओ, डॉक्टर बनाओ, इन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करो, विदेशों से दोस्ती करो, अपना एक्सपोर्ट पोटेंशियल बढ़ाओ, जो तुम्हारे कर्ज है उसको लौटाओ ताकि ऋण से मुक्त हो जाओ।
जी।
ये सोच नहीं है। ये सब सो अरे आप कुछ आप किताब लिखने की सोचोगे, पेन उठाओगे तब तो किताब लिखी जाएगी। जब आप किताब उठाओगे नहीं, पेन ही नहीं उठाओगे तो लिखोगे क्या? तो इनकी सोच है कश्मीर कश्मीर, हिंदुस्तान हिंदुस्तान। तो ये देख लो बर्बादी, बर्बादी देख लो कि शिपिंग कॉरपोरेशन का जो इनका प्लेटफॉर्म है वो सरकार को चिट्ठी लिखा है कि खाली जो फॉरेन से शिप्स आ रहे हैं वो अब Pakistan में नहीं आना चाहते।
ये देख लो बर्बादी।
क्यों? क्योंकि वॉल्यूम इतना लो है कि कॉस्ट इफेक्टिव है नहीं है, इसलिए हम नहीं आएंगे। फिर पेट्रोलियम मिनिस्टर ने कहा कि हमारे पास स्टॉक स्टॉक आउट हो रहा है, एक सप्ताह से ज़्यादा या दो सप्ताह से ज़्यादा पेट्रोल नहीं है, स्टॉक आउट हो जाएगा। पेट्रोल नहीं है तो क्या ये टमटम पे बैठ के चलेंगे, ऊँट पे बैठ के चलेंगे? फिर ये स्टोन एज में जा रहे हैं, Pakistan स्टोन एज में जा रहा है।
क्या पता सर रॉकेट बना ले उस पर उड़ उड़ के चले सब।
रॉकेट रॉकेट पर है नहीं, फुलझड़ी है सब, रॉकेट वॉकेट कुछ नहीं है। जे एफ सेवनटीन जो है फोर्टी परसेंट ग्राउंडेड है, स्पेयर्स नहीं है। ये कुछ नहीं कर सकते हैं, ये खाली हवा में बात करते हैं। टीवी पे देख लो, इनके प्रवक्ता आते हैं, हमारी बेस्ट आर्मी है, बेस्ट आर्मी है, हमने 65 का जंग जीता। मैं तो माथा ठोकता हूँ, ये लोग क्या आदमी है, क्या खाता है कि इतने नशे में बात करता है? सब बकवास, सब बकवास, झूठ। अच्छा, बेशरम होके Pakistan के प्रवक्ता टीवी पे बेशरम होके झूठ बोलते हैं। इंशाअल्लाह हम हम दुनिया को दिखा देंगे हम क्या ताकत है, हमारी आर्मी बेस्ट है, हमने जंग जीता।
अभी आईएमएफ ने कहा कि आप जो पेंशन कितने मिलियन दे रहे हो पाक, पा, Pakistan के फौजियों को, किस बात पे दे रहे हो इनको पेंशन?
सौ मिलियन कर दिया, बढ़ा दिया।
उन्होंने क्या किया Pakistan के लिए? पहली बात। दूसरी बात, आईएमएफ ने कहा कि आप सिविलियन कोड हेड से, बजट कोड हेड से आर्मी का, आम सेना का पेंशन क्यों ले रहे हो? आप अपना डिफेंस के कोड हेड से लो। अब ये सब सवाल, मतलब वहाँ सिर्फ और सिर्फ मलाई खाने वाले सेना के लोग हैं। तो जब यदि आप किसी लेबरर को बोलो कि फाइटर जेट चलाओ तो एक्सीडेंट होगा ना, वही एक्सीडेंट हो रहा है।
बिल्कुल। एक्सीडेंट हो रहा है। सर आपने अभी कहा विदेशों के साथ ये लोग अपनी मतलब मित्रता नहीं बढ़ाते हैं एक तरीके, उस पर ध्यान नहीं, इनके प्रायोरिटी में वो नहीं आता है। अब मुझे तालिबान से कुछ सवाल पूछना है सर। अगर मान लीजिए आप जैसे कह रहे हैं, मैंने ये खबरें भी सुनी है कि वहाँ पे तालिबान का अप्रोच जो है वो बढ़ रहा है, गिलगित बाल्टिस्तान या फिर कश्मीर के मतलब जो Pakistan के अंदर जो कश्मीर है उसके अंदर जो है उसका हिस्सा बढ़ता जा रहा है। तो अगर मान लीजिए तालिबान ने Pakistan के ऊपर कैप्चर किया तो इसमें भारत पे क्या असर पड़ने वाला है? अब भारत जैसे कहता है, हाँ बताइए।
इसके कई माने हैं।
हाँ, डरना चाहिए हमें।
पहला, मैं आता हूँ तो इसके कई माने हैं। पहला यह है कि Pakistan ने तालिबान को ट्रेन किया, Pakistan एक मीडिएटर के रूप में रोल अदा किया अमेरिका और तालिबान के बीच में।
जी।
Pakistan गेम खेला और एक सीक्रेट डील हुई Pakistan में और अमेरिका के बीच में, और इसी के कारण रातों रात अमेरिका अफगानिस्तान छोड़ के चला गया।
जी।
अमेरिका अपनी कई हथियार वहां छोड़ के गया। तो अफगान Pakistan सोचा कि अब तो बल्ले बल्ले है, अब अच्छे दिन आने वाले हैं हमारे, अब हम तो अफगानिस्तान के साथ मिलके हिंदुस्तान को बर्बाद कर देंगे।
हम्म। हाँ।
हुआ क्या?
बैकफायर।
हुआ क्या? अब टीटीपी जो तालिबान का हिस्सा है वो डस रहा है Pakistan को। 61 लोगों को मार दिया, 160 से ज़्यादा घायल हैं। जो सीज फायर Pakistan आर्मी ने अनाउंस किया था, कुछ दिन टीटीपी ने माना, अब नहीं मानता, बोलता हम तो नहीं मानते। पॉलिटिकल लीडरशिप कहती है कि भाई कुछ फार्मूला निकालो कि कैसे शांति हो सकती है। मतलब Pakistan की आर्मी सक्षम नहीं है कि आतंकवादी संगठन को परास्त कर दे जो तुम्हारे सामने है। जो पीछे से वार करता हो तो दूसरी बात, जो तुम्हारे सामने टीटीपी अटैक कर रहा है, तुम्हारे क्षेत्र पे पोस्ट को तुमको उठा के भेज रहा है और तुम कुछ नहीं कर पा रहे हो।
भारत पे क्या, अगर मान लीजिए अगर वैसा कुछ होता तो भारत पे क्या?
यदि यदि तालिब अभी पूरी तरह से Pakistan, पूरे Pakistan पे टीटीपी का कब्जा हो जाना अभी वक्त लगेगा, हाँ दूर की कौड़ी है।
दूर की कौड़ी।
लेकिन मान लो एक हाइपोथेटिकली यदि खाली ये चिंतन के हिसाब से यदि सोचा जाए कि यदि ऐसा हो तो कैसा हो, यदि तालिबान टीटीपी तालिबान के मदद से पूरे Pakistan पे कैप्चर कर लेता है तो इसके दो पहलू हैं।
जी।
क्या तालिबान जिस तरह से हमसे मदद मांग रहा है, हमने उसका पार्लियामेंट बनाया, हमने बहुत कुछ जगह बनाया, और उसके जो लीडरशिप है, तालिबान लीडरशिप, वो शुक्रिया अदा कर रही है मोदी जी को।
जी। जी।
मोदी जी ने ट्रक भेज भेज के खाना भेजा।
हाँ।
तो क्या एहसानमंद होगा? यदि एहसानमंद होगा तो वो Pakistan से बुरा नहीं होगा, Pakistan से बेहतर स्थिति होगी। लेकिन मैं समझता हूँ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे किसी पे आप विश्वास नहीं कर सकते, किसी पे नहीं, किसी पे नहीं। आप यदि सक्षम हैं, मजबूत हैं, तो अगला डरेगा, अगला सम्मान करेगा। आप जहाँ थोड़े से कमजोर हुए तो वो अंगूठा दिखा देगा। दूसरी बात, इसके पहले कि टीटीपी और तालिबान कैप्चर करे पूरे Pakistan को, उसके पहले है मेरा मेरा ख्याल है कि Pakistan के कम से कम चार टुकड़े हो जाएंगे और जल्द ही वो मुझे दिख रहा है कि बहुत नज़दीक है। जिसके पास 4.80 billion dollars foreign exchange reserve है, तीन सप्ताह के बाद वो कुछ इंपोर्ट नहीं कर सकता है। तुम्हारे घर में है कुछ नहीं, तुम बाहर दुकान से कुछ ले नहीं सकते, विदेश से मंगा नहीं सकते, शिप्स आने से रिफ्यूज़ कर रहे हैं। और वो भी जो 4.80 बिलियन, उसका भी कहानी बता देता हूँ, वो भी नहीं है ग्राउंड पे। हुआ क्या कि प्राइवेट सेक्टर में जो वहाँ के टॉप बिजनेसमैन हैं, उन्होंने प्राइवेट अपना मनी पार्क किया था और प्राइवेट बैंक में।
जी।
तो सरकार ने हुक्म दिया ये सब प्राइवेट मनी जो प्राइवेट बैंक को, ये सरकारी खाता में ट्रांसफ़र करो। वो ट्रांसफ़र हुआ तो अब ये सरकार उछलने लगी, देखा हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है 4.80 बिलियन डॉलर। अरे यार, किसको बेवकूफ़ बना रहे? उसको बेवकूफ़ बनाओ जो बेवकूफ़ बनता है। यहाँ हिंदुस्तान के रिटायर्ड जनरल्स को बेवकूफ़ नहीं बना सकते। तुम्हारी नस नस हम पहचानते हैं, तुम चालाकी करते हो, धूर्तता करते हो, फिगर्स के साथ खेलते हो और तुम्हारी आवाम बेवकूफ़ मान लेती है। हम यहाँ बैठे बता रहे हैं कि तुमने चालाकी की है। हिम्मत है तो मेरे को बोल दो कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, आ जाओ टीवी पे कभी कर लेते हैं।
शहबाज शरीफ को अगर आपके साथ डिबेट करवा दे तो क्या अभी जवाब देंगे आप?
शहबाज शरीफ क्या करेगा यार?
मान लीजिए डिबेट करने आ, एक परसेंट हाइपोथेटिकली मान
अरे वो तो राजस्थान में नहीं देखी हो वो गुड़िया का डांस, कठपुतली वाला डांस, जिसमें पर्दे के पीछे बागडोर किसी के पास होता है और वो गाना गाती है, कहाँ कहाँ जाती।
हाँ, कठपुतली हाँ। मेरा मेरा गलत हो गया कंपैरिजन। मान लीजिए वहाँ के आर्मी चीफ अगर आपके साथ डिबेट पे आ जाए, आसिम मुनीर आ जाए और वो कहें कि अरे चुप रहो तुम लोग, तुम लोग क्या मुझसे बात करोगे, हमारी तो सेना अभी इतनी है, हम झेल लेंगे जो हमारे देश में जो क्या जवाब दीजिएगा?
धज्जी उड़ा दूंगा, असीम मुनीर की धज्जी उड़ा दूंगा। हिम्मत है तो मेरे से वार्तालाप कर ले, साथ कर ले, डिस्कशन कर ले, फैक्ट्स एंड फिगर से कॉर्नर करूंगा। मेरे मेरे प्रश्नों का जवाब नहीं होगा उसके पास। सैतालीस साल तुमने आर्मी ने किया क्या, Pakistan को दिया क्या?
तुमने सैतालीस में जंग किया, पैंसठ में किया, इकहत्तर में किया, निन्यानवे में किया, मिला क्या तुमको? तुम कश्मीर कश्मीर, हिंदुस्तान हिंदुस्तान करते रहे, काफिर करते करते, मिला क्या? ये बर्बादी। तुम प्रोफेशनल आर्मी हो। मुझे तो समझ में नहीं आता है कि Pakistan के आर्मी के जनरल्स मेडल किस बात का लगाते हैं? हारने का मेडल। एक जंग जीता, Pakistan को बर्बाद किया, खुद जनरल्स को रिच किया, सब जंग हारा, पॉलिटिकल लीडरशिप में मनमानी किया, जुडिशरी को एकदम चौपट कर दिया, पूरा प्रधानमंत्री जो उसका गुलाम नहीं होता उसको उठा के फेंक देते हैं अपनी मर्जी से। कभी जियाउल हक, जियाउल किसी को नवाज शरीफ को पैदा करता है, फिर इमरान खान, फिर शहबाज शरीफ। पूरा Pakistan की जो समस्या है उसका सिर्फ और सिर्फ जिम्मेदार Pakistan आर्मी है।
ठीक है सर, ये तो आपने सारे बातों का जवाब दे दिया, टीटीपी का भी क्या मूल्यांकन बता दिया कि क्या कुछ भारत के परिप्रेक्ष्य में हो सकता है। अब मैं शहबाज शरीफ का एक स्टेटमेंट आया सर ब्लास्ट के बाद, सारी पॉलिटिकल पार्टियों को उन्होंने कहा कि आप जो है यूनिटी हो जाएं, मतलब एकत्रित हो जाएं आफ्टर the blast, बाद में पॉलिटिक्स कर लीजिएगा, अभी हमें आतंकवाद के खिलाफ लड़ना है। इस पे क्या कहिएगा सर, इस पे क्या मतलब, क्या क्या इस बयान से आप क्या समझते हैं? क्या सच में अब Pakistan आतंकवाद के खिलाफ लड़ेगा, आतंकवाद को अपने से दूर रखेगा?
लड़ नहीं सकता, लड़ना भी चाहे नहीं लड़ सकता। बलूचिस्तान को संभाल लिया, टीटीपी को संभाल लिया। टीटीपी तुम्हारा ये जो आतंकी संगठन है, तुम्हारे आर्मी पब्लिक स्कूल में जाके, आर्मी स्कूल में जाके कितने बच्चों को मार दिया, क्या तूने कर लिया? तुम्हारे जो ऑपरेशन जो किया था लॉन्च आतंकवादियों के खिलाफ गिलगित बल्तिस्तान की तरफ, क्या हुआ? कुछ नहीं। तो देखिए, आप तभी एग्जीक्यूट कर सकते हो कोई प्लान जब आपके पास सक्षमता हो, आप गुणवान हो, करने की करने की आपके पास काबिलियत हो। ये कुछ नहीं है, ये खाली हवा में बात करने वाले लोग हैं। दूसरी बात, क्या पॉलिटिकल पार्टी, एक पॉलिटिकल पार्टी दूसरे पॉलिटिकल पार्टी से समझौता कर लेगा? यानी कर नहीं सकता, क्योंकि जो पावर में है उसको वो सपोर्ट करेगा तो उसका उसका जमीन खिसकेगा।
क्या पता देश संकट में हो तो क्या पता सब एक साथ आ जाए।
ये इजराइल थोड़ी है, इजराइल थोड़ी है जो कि जब देश पे कुछ होता संकट आता है तो सब पॉलिटिकल पार्टी है, गो पार्टी बोलती है गो हेड, कोई प्रश्न नहीं उठाता। ये इजराइल मॉडल है, तो क्या इजराइल मॉडल चलेगा Pakistan में? एकदम नहीं चलेगा।
और ये मान लो ये यूनाइट हो भी गए तो क्या ये टीटीपी को हराने की क्षमता रखते हैं? एकदम नहीं। टीटीपी तो दादागिरी कर रहा है, कुछ नहीं कर पा रहे हैं।
दादागिरी। आपके पास कुछ पॉइंट्स वगैरह जो आज आप बना के लेके आए हो सर Pakistan की इस हालत पे?
नहीं, मैं यही सोच रहा हूँ कि देखिए, मैं इतना बेवकूफ़ देश मैंने नहीं देखा।
हम्म।
वो जैसे जिस पेड़ पे बैठा है उसी पे शाखा को काट रहा है, मैं ऐसा बेवकूफ़ नहीं देखा। यदि मैं Pakistan का आर्मी चीफ होता
हाँ।
तो मैं क्या करता? मैं सचमुच मतलब जरूरत पड़ता तो मैं दिल्ली तक आता, प्रधानमंत्री जी से मिलता और कहता कि हमने गलतियाँ की है, बड़े भाई बनो, मुझे माफ़ करो और मैं गारंटी देता हूँ। लेकिन सवाल है कि गारंटी मैं दूँगा भी तो क्या क्या गारंटी है? मैं अभी बोल रहा हूँ मैं पाकि, Pakistan का आर्मी चीफ हूँ, उस पर मैं बोल रहा हूँ, जनरल SP Sinha नहीं बोल रहा है, तो ये मत समझना। तो क्या गारंटी है कि मैं पलटी नहीं मारूँगा? आप डूब रहे हो, मैंने निकाल दिया, मैं प्रधानमंत्री हूँ हिंदुस्तान का, मैंने निकाल दिया आपको गड्ढे से, ट्रेड शुरू कर दिया, जो आपका स्पेशल स्टेटस है वो रिम कर दिया, बॉर्डर खोल दिया। क्या गारंटी आप आतंकीवाद नहीं भेजोगे? आपने जम्मू एंड कश्मीर, कश्मीर का मुद्दा कभी कंप्रोमाइज करोगे? नहीं करोगे। 370 पे कंप्रोमाइज करोगे? नहीं करोगे। तब जब ये बात करोगे नहीं, तब तो शांति हो नहीं सकती है। तो मैं काठ की हांडी बार बार चढ़ने नहीं दूँगा। मैं अभी एज ए पीएम बोल रहा हूँ, काठ की हांडी बार बार चढ़ने नहीं दूँगा। तो यदि, लेकिन यदि आर Pakistan का आर्मी चीफ सचमुच में शांति चाहता है, उसके पास और कोई विकल्प नहीं है। कश्मीर मुद्दा छोड़ो, आतंकवादियों को हमको हैंडओवर करो, फॉरेन अफेयर्स डिफेंस हमको दे दो, हम लुक आफ्टर करेंगे, और जो तुम्हारा जो, जो स्पेशल हमारा टीम रहेगा तुम्हारे पॉलिटिकल एक्टिविटी को मॉनिटर करने के लिए, ये सब होगा तो गुंजाइश है, हम सोचेंगे, नहीं तो हम तुम पर विश्वास नहीं करेंगे। और जो आदमी विश्वास, जो इतिहास से नहीं सीखता है, इतिहास उसको गड्ढे में फेंक देता है। इसीलिए इतिहास कहता है कि Pakistan पे भरोसा करना आत्मघातक होगा। मैं सांप पे विश्वास कर लूँगा, Pakistan पे नहीं करूँगा कभी।
लेकिन Pakistan पे नहीं।
वो अल्लाह के कसम ले, मैं मानता ही नहीं, वो झूठ है, झूठा है, मैं नहीं मानता। मैं सांप पे विश्वास कर लूँगा, उसको दूध पिला दूँगा, नागपंचमी में दूध पिला दूँगा, Pakistan पे नहीं, कतई नहीं है।
कतई नहीं विश्वास करूँगा। और मैं हाथ जोड़ के पॉलिटिकल लीडरशिप को बोलता हूँ, भविष्य में भी कृपया करके विश्वास मत कीजिएगा।
विश्वास के लायक ये लोग नहीं।
बहुत बड़ी कीमत हम लोग को चुकानी पड़ेगी, बहुत बड़ी कीमत।
चलिए, इसी के साथ मुझे, मैं आशा करूंगी कि आप सभी को मेरी जो ये एसपी सिन्हा के साथ जो बातचीत थी वो आप लोगों को पसंद आई हो। और जो भी आप लोगों के मन में सवाल आता है कमेंट सेक्शन में आप आइए और दिल खोल करके आप सवाल कीजिए। और जो भी आपको इस इंटरव्यू के बारे में भी बोलना है वो भी आप बहुत, मैं आपको इनवाइट करती हूँ कि आप लोग आइए और कमेंट सेक्शन में आके बोलिए। और बहरहाल बताइएगा आपको इंटरव्यू कैसा लगा। इसी के साथ धन्यवाद।